Hi guys, welcome to my channel once again. So friends, Oppo company जहां एक तरफ अपने पावरफुल फ्लैगशिप स्मार्टफोन को मार्केट में उतार रही है, वहीं दोस्तों दूसरी तरफ अब ओप्पो कंपनी अपने फ्लिप स्मार्टफोन के ऊपर भी ज्यादा जोर दे रही है। तो दोस्तों अब ओप्पो कंपनी अपना एक और नया फ्लिप स्मार्टफोन लेकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, अब जल्द ही ओप्पो कंपनी अपने नए smartphone Oppo Find N2 Flip को लेकर आ रही है, जो कि दोस्तों कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन होगा और यह स्मार्टफोन देखने में मोटो रेजर स्मार्टफोन के जैसा दिखाई देने वाला है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को लेकर लगभग सभी कंफर्म स्पेसिफिकेशन और स्मार्टफोन की एक ऑफिशियली पिक्चर्स अभी सामने आ चुकी है। तो दोस्तों आज की इस Video में हम आपको इसी स्मार्टफोन के बारे में फुल डिटेल देने वाले हैं। तो दोस्तों यदि आप भी ओप्पो कंपनी के फैन हैं और आप एक बढ़िया ओप्पो कंपनी का स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस Video में एंड तक, और यदि आपको Video पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों Video शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे इस स्मार्टफोन के लुक और इसके Design के साथ। तो दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के फ्रंट पैनल के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको फ्लिप Display देखने को मिलेगी और यह smartphone centre punch hole cutout के साथ आएगा और इसके साथ ही स्मार्टफोन के अंदर आपको इसके बैक पैनल के ऊपर Dual Rear Camera सेंसर देखने को मिल जाएगा और इसके बैक पैनल के ऊपर भी आपको Display देखने को मिलेगी, जो कि छोटे Size की Display होने वाली है। बाकी दोस्तों अगर स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी 6.8 इंच की full H D foldable E six AMOLED display देने वाली है, जो कि एक हज़ार अस्सी गुणा चौबीस सौ पिक्सल के Resolution के साथ आएगी और इसका Aspect Ratio बीस अनुपात नौ होगा और इसकी Corning के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। और इसके साथ ही दोस्तों अगर इसकी बैक Display के बारे में बात करें तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी 6.26 इंच की बैक Display भी प्रोवाइड कराने वाली है, जो कि दोस्तों फ्लिप होने के बाद मेन Display की जगह काम करती है। तो दोस्तों Display के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इसके अंदर आपको मेन Display भी बड़े Size की देखने को मिलेगी और इसके साथ ही दोस्तों इसके अंदर आपको अब की बार E six AMOLED display देखने को मिलेगी, जो कि काफी बढ़िया Display है। Camera सेंसर के बारे में बात करें तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको पहले बताया, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको Dual Rear Camera सेंसर देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको 50 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का रियर Camera और 32 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी Camera देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको अब की बार Camera सेंसर काफी बढ़िया देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों इसका मेन Camera सोनी के I M X eight nine zero के सेंसर के साथ आने वाला है, जो कि सोनी का एक लेटेस्ट सेंसर है, जिसकी पिक्चर्स क्वालिटी काफी बढ़िया होने वाली है। तो दोस्तों मार्केट में स्मार्टफोन को कंपनी अब की बार बारह जीबी रैम के पावरफुल वेरिएंट में उतारने वाली है। बाकी दोस्तों इसका आठ जीबी रैम का वेरिएंट भी शायद आपको देखने को मिल सकता है। और दोस्तों अगर इसके प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के दूसरे फीचर्स की तरह ही इस स्मार्टफोन के अंदर आपको प्रोसेसर भी काफी बढ़िया देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको अभी की बार कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ मीडियाटेक डायमेंसिटी 9000 का चिपसेट देने वाली है और यह मोबाइल एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेगा और ग्राफिक के लिए इस मोबाइल के अंदर आपको माली जी 710 का जीपीयू भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर की तरफ भी आपको देखने की जरूरत नहीं होगी। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी बढ़िया और अच्छा पावरफुल चिपसेट प्रोवाइड कराने वाली है, जिससे दोस्तों स्मार्टफोन आपको जबरदस्त गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है।
बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी चवालीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली तिरतालीस सौ एमएएच की बैटरी भी प्रोवाइड कराने वाली है। तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको बैटरी इतनी ज़्यादा बड़ी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि दोस्तों यह एक फ्लिप स्मार्टफोन है जिसके कारण इसके अंदर आपको बड़ी बैटरी देखने को नहीं मिलती। हालांकि दोस्तों यह बैटरी भी आपको काफी अच्छा पावर बैकअप दे सकती है। और दोस्तों इसके कनेक्टिविटी फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको USB type C port, Bluetooth, WiFi जैसे कनेक्टिविटी फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन कंपनी का एक बढ़िया स्मार्टफोन है। मुझे दोस्तों यह स्मार्टफोन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। बाकी दोस्तों आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स से कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपको Video पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।